सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके प्यारे चैनल JR Tutorials में। सो एज you know, हमने 10th Science 2 का थर्ड चैप्टर स्टार्ट कर दिया था जिसका क्या नाम है, life process in living organism part two, ठीक है, जिसका आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं लेक्चर नंबर फोर। इसका मतलब ऑलरेडी तीन लेक्चर हमारे चैनल पे अपलोड हो चुके हैं, तो अगर आपने नहीं देखे तो पहले मैं रिकमेंड करूंगा कि आप वो वाले लेक्चर्स पहले से देख लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आपको ऑलरेडी उसमें बताई हुई है, ठीक है। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारे लेक्चर नंबर फोर से, ठीक है। इसलिए इस लेसन में हम लोग डिस्कस कर रहे थे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइफ प्रोसेस जिसका क्या नाम है, रिप्रोडक्शन, ठीक है। रिप्रोडक्शन के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे थे, क्यों इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है रिप्रोडक्शन, भैया मैंने आपको पहले वाले लेक्चर में बताया हुआ है, तो मैं आपको वही चीजें बार बार रिपीट नहीं करने वाला। अगर आपको नहीं पता तो वाले लेक्चर देख लेना, फर्स्ट लेक्चर देख लेना, सेकंड लेक्चर देख लेना और थर्ड भी देख लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं sexual reproduction in human being, ठीक है। लास्ट लेक्चर में हम लोग ने बात किया था सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स की, प्लांट्स के अंदर कैसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। आज हम लोग पढ़ेंगे एनिमल्स के बारे में, और कौन सा एनिमल हम लोग पढ़ने वाले हैं, ह्यूमन बीइंग, क्योंकि ह्यूमन बीइंग भी एक एनिमल ही है, ठीक है। सबसे पहली बात मैंने आपको क्या बताया था, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए कौन सी दो चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक होता है गैमेट, गैमेट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करना है तो आपको गैमेट्स चाहिए, ठीक है। और गैमेट्स आगे चल के क्या करेंगे, फर्टिलाइजेशन, तो फर्टिलाइजेशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, सही बात है। तो दो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा की फीचर है किसके, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के। आपके पास गैमेट्स होने चाहिए अलग अलग, मेल के गैमेट्स अलग होने चाहिए, फीमेल के गैमेट अलग अलग होने चाहिए, फिर साथ ही साथ उन दोनों का क्या होना चाहिए, फर्टिलाइजेशन। अगर फर्टिलाइजेशन होगी तभी हम उसे क्या कह सकते हैं कि हाँ ये है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इतनी बातें क्लियर है। तो देखो गैमेट्स को पढ़ने के लिए अगर हमको गैमेट बनाना सीखना है उसके लिए हमको उस ऑर्गन को पढ़ना पड़ेगा जहां पे गैमेट का फॉर्मेशन होने वाला है। इतनी बातें क्लियर है। तो मेल के अंदर मेल गैमेट बनेगा, इसके लिए हम लोग को सबसे पहले मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ना पड़ेगा जहां पे मेल का गैमेट बनने वाला है। वैसे ही फीमेल का भी वही सीन है, ठीक है। फीमेल के अंदर भी फीमेल गैमेट बनेगा, वो आगे चल के क्या होगा, जिसके लिए हम लोग क्या पढ़ना पड़ेगा, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो आज इस लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा वेरी फर्स्ट टॉपिक जिसका क्या नाम है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ठीक है। ह्यूमन का मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। इसमें हम लोग पढ़ेंगे कि मेल के अंदर कौन कौन से ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं और उन ऑर्गन से आगे चल के गैमेट का फॉर्मेशन कैसे होता है। गैमेट क्या होता है ह्यूमन का, अगर मैं बात बात करूं ह्यूमंस में तो गैमेट दो प्रकार के होते हैं, है ना। ह्यूमन की बात करूं मैं तो गैमेट दो प्रकार के होते हैं, एक गैमेट होगा मेल का और एक गैमेट क्या होगा, फीमेल का गैमेट होगा, सही बात है। तो जो मेल का गैमेट होता है उसे हम लोग कहते हैं स्पर्म। मेल के गैमेट को हम लोग क्या कहते हैं, स्पर्म। और फीमेल के गैमेट को हम लोग क्या कहते हैं, ओवम। इस चीज को याद रखना है आप लोग को, ठीक है। अगर आप लोग इलेवेंथ में जाके, सॉरी हाँ इलेवेंथ में जाके अगर आप बायोलॉजी लोगे ना तो आगे चल के ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाएगा आपके लिए। इतनी बातें क्लियर है। तो ह्यूमन के अंदर अगर मैं मेल की बात करूं तो मेल को हम लोग मेल के गैमेट्स को क्या कहते हैं, स्पर्म, और फीमेल के गैमेट को क्या कहते हैं, ओवम। ओवम को ही ऊसाइट भी कहते हैं।
या फिर इसी को ही एग भी कहते हैं। तो तीन नाम है फीमेल गैमेट के, कौन कौन से, ओवम, ऊसाइट या फिर एग, ठीक है। ये सारी चीजें आप लोग को पता होनी चाहिए। लेकिन लेक्स्ट हम नेक्स्ट हम लोग बात करें, हम लोग को सबसे पहले स्पर्म बनाना सीखना है। तो स्पर्म बनता कहां पे है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में बनता है। तो सबसे पहले हम लोग को सीखना पड़ेगा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है क्या, कौन कौन सी कंपोनेंट है, कौन कौन से ऑर्गन प्रेजेंट है और किस ऑर्गन में किस ऑर्गन का क्या फंक्शन है, कौन कौन सी चीजें वहां पे प्रेजेंट होती है। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। अब आप लोग को एक, एक और चीज पता होगी कि ह्यूमन के अंदर, ठीक है, ह्यूमन के अंदर जो फर्टिलाइजेशन है वो फीमेल के अंदर होती है, ठीक है। फर्टिलाइजेशन मेल के अंदर नहीं होती। फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या है कि मेल गैमेट और फीमेल गैमेट का यूनाइट, ठीक है। मेल गैमेट और फीमेल गैमेट यूनाइट हो गए और उससे आगे क्या होगा, उससे आगे चले क्या होगा, फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट फॉर्म हो जाएगा और वो जाइगोट की डेवलपमेंट होगी, ठीक है। जाइगोट की क्या होगी, डेवलपमेंट की बात होगी। तो अगर मैं बात करूं ह्यूमंस की, so humans are viviparous. Viviparous मतलब क्या कि वीवीपैरस और ओवीपैरस दो टाइप के ऑर्गेनिजम्स होते हैं। आप लोग ने पढ़ा होगा, कभी वर्ड सुना होगा। तो ओवीपैरस मतलब क्या होता है कि एग लेइंग ऑर्गेनिज्म, जो जो इंसान, इंसान तो नहीं, जो ऑर्गेनिज्म एग ले करते हैं, ठीक है, जो ऑर्गेनिजम्स एग ले करते हैं। जैसे आपने मुर्गी देखी होगी तो मुर्गी क्या देती है, अंडे देती है। सो एग लेइंग ऑर्गेनिजम्स को हम लोग क्या कहते हैं, ओवीपैरस, ठीक है, ओवीपैरस कहते हैं। लेकिन इंसान अंडे देते हैं क्या? बिल्कुल भी नहीं। इंसान डायरेक्ट एक न्यू ऑर्गेनिज्म को बर्थ देते हैं, ठीक है, इसलिए हम लोग उन्हें क्या कहते हैं, विवीपैरस। तो ह्यूमंस आर विवीपैरस, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। अगर मैं बात करूं ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की, तो उसको हम लोग ने तीन मेन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को हम लोग ने तीन मेल मेन पार्ट में डिवाइड किया हो गया। इसको हम लोग साइड कर देते हैं थोड़ी देर के लिए, ध्यान दो। ह्यूमन को हम लोग ने, ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को हम लोग ने तीन मेन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। जो सबसे पहला पार्ट है उसको हम लोग कहेंगे प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। तो सबसे पहला ऑर्गन है उसे हम लोग क्या कहेंगे, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। अब प्राइमरी सेक्स ऑर्गन क्या होता है, प्राइमरी ऑर्गन कौन सा होता है, जो ऑर्गन, ठीक है, जो ऑर्गन उस रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर गैमेट का फॉर्मेशन कर रहा है, साथ ही साथ हार्मोन का प्रोडक्शन कर रहा है, ठीक है। क्या क्या बना रहा है, कौन कौन सी चीजें होनी चाहिए, ऐसा ऑर्गेनिज्म जो गैमेट बना रहा है, ठीक है। यहां पे बात हो रही है किसकी, मेल की बात हो रही है, तो गैमेट कौन सा होगा, स्पर्म। तो ऐसा ऑर्गन, ठीक है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ऐसा ऑर्गन जो स्पर्म का प्रोडक्शन करेगा उसे हम लोग प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कहेंगे। साथ ही साथ वो हार्मोन भी बनाएगा, वो हार्मोन भी बनाएगा, ठीक है। मेल हार्मोन कौन सा होता है, मेल हार्मोन अगर मैं बात करूं तो it is a testosterone, it is known as testosterone. तो ये दोनों की फीचर है, अगर ये दोनों जिस भी ऑर्गन के पास प्रेजेंट होंगे, जो भी ऑर्गन ये दोनों काम करेगा ना, उसे हम लोग क्या कहेंगे, it is a primary sex organ. तो कौन सा प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होता है आपको पता होना चाहिए, Primary sex organ is the testis. Male की बात करें तो primary sex organ is the testis. तो इसका मतलब टेस्टिस के अंदर स्पर्म का प्रोडक्शन होगा और टेस्टिस के ही अंदर टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन होगा, ठीक है, इसका इसका प्रोडक्शन होगा। साथ ही साथ आप लोगों को ये पता है कि मेल के अंदर फर्टिलाइजेशन नहीं होती है, इसका मतलब अगर ये स्पर्म बन रहा है टेस्टिस के अंदर तो इसको बाहर भी तो निकलना पड़ेगा। तो बाहर निकलने के लिए हम लोग कुछ डक्ट्स पढ़ेंगे, ठीक है। डक्ट्स का मतलब क्या होता है? रास्ते, ठीक है। डक्ट्स का मतलब क्या होता है? रास्ते, जिन रास्तों से हमारा स्पर्म बाहर आएगा, तो इनको हम लोग क्या कहते हैं? डक्ट्स, और इसी को हम लोग एक्सेसरी डक्ट्स भी कह सकते हैं। एक्सेसरी मतलब जरूरी, ठीक है, एक्सेसरी मतलब जरूरी डक्ट्स। साथ ही साथ जब स्पर्म बाहर आता है, ठीक है, मेल का जो बाहर आता है, जो एजैकुलेशन होता है उसको सीमन बोलते हैं। तो सीमन के अंदर सिर्फ और सिर्फ स्पर्म नहीं होता, एक्चुअली स्पर्म उसके अंदर सिर्फ दस परसेंट होता है, बाकी के अंदर कोई भी ऊट पटांग ना जो ये होते हैं वेसिकल्स होते हैं, ठीक है, सेमिनल वेसिकल, कुछ ग्लैंड्स होते हैं, उनके सिक्रीशंस प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, ऊट पटांग ग्लैंड्स की सिक्रीशन प्रेजेंट होती है। तो हम लोग तीसरी चीज पढ़ेंगे, ग्लैंड्स। कौन कौन से ग्लैंड्स कंट्रीब्यूट करती है स्पर्म के अंदर, इन ग्लैंड्स को ही हम लोग कहते हैं एक्सेसरी ग्लैंड, जरूरी। इतनी बातें क्लियर आ रही है, ठीक है, इतनी बातें समझ में आ रही है। तो मैंने ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है। एक है मेरा प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, कौन सा है वो? टेस्टिस, ठीक है। एक है मेरा एक्सेसरी डक्ट, एक्सेसरी डक्ट में बहुत सारी चीजें आने वाली है, मैं आपको बताऊंगा अभी। और नेक्स्ट है हमारा एक्सेसरी ग्लैंड। इतनी बातें क्लियर है? तो आज हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हमारे प्राइमरी सेक्स ऑर्गन के साथ। कौन सा प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है? अभी मैंने आप लोग को बताया, इट इज द टेस्टिस, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को इसका स्ट्रक्चर पढ़ना पड़ेगा कि टेस्टिस कहां प्रेजेंट होता है, क्या होता है उसके अंदर, जिसकी वजह से उसके अंदर आगे चल के गैमेट का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। सो टेस्टिस इज प्रेजेंट, ध्यान से सुनना, testis is present outside the body, ठीक है, हमारे बॉडी के आउटसाइड प्रेजेंट होता है, एक इसमें पाउच लाइक ऑर्गन में प्रेजेंट होता है। So for an example this is our abdominal cavity, ठीक है, ये हमारी एब्डोमिनल कैविटी है और इसके नीचे यहाँ पे एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, ठीक है, एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है। इस स्ट्रक्चर को हम लोग कहते हैं स्क्रोटम। इस पाउच लाइक स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं? स्क्रोटम। इसको मैंने इतना बड़ा क्यों बनाया? क्योंकि मुझे इसके अंदर बहुत सारी चीजें सिखानी है आप लोग को। इतनी बातें क्लियर है? Okay, so it is the abdominal cavity, ठीक है। एब्डोमिनल कैविटी मतलब क्या कि आपके जो लोअर एब्डोमेन है उसके अंदर जो कैविटी प्रेजेंट है उसके नीचे, ठीक है, आपके बॉडी के बाहर हैंग कर रहा है हमारा टेस्टिस। टेस्टिस के अंदर किसके अंदर हैंग कर रहा है वो? एक पाउच के अंदर, जिस पाउच को हम लोग क्या कह रहे हैं? स्क्रोटम। इतनी बातें क्लियर है। अब पहला सवाल ये आता है बोर्ड में कि हमारा जो स्क्रोटम है, ठीक है, वो बाहर क्यों हैंग कर रहा है, बॉडी के बाहर क्यों हैंग कर रहा है? तो इसका आंसर क्या देना है आप लोग को? देखो, बॉडी का जो टेम्परेचर होता है वो अराउंड होता है थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस, ठीक है, मोस्टली हमारे बॉडी का टेम्परेचर थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस होता है। लेकिन अगर टेस्टिस के अंदर अगर स्पर्म का प्रोडक्शन करना है तो स्पर्म बनाने के लिए आपको टू से तीन डिग्री, ठीक है, टू टू थ्री डिग्री क्या चाहिए, कम टेम्परेचर चाहिए आपके बॉडी से, ठीक है। तो आप देखो, आप इसके लिए तो हमारी पूरी बॉडी का टेम्परेचर चेंज नहीं कर सकते, तो जनरली नेचर ने क्या किया है कि टेस्टिस को हमारे बॉडी के बाहर हैंग कर दिया गया है, ठीक है। टेस्टिस हमारे क्या है, जनरली बॉडी के बाहर हैंग है, लेकिन ये बाहर बॉडी के बाहर हैंग है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये एयर टाइट कंटेनर है, ये कोई एयर टाइट कंटेनर नहीं है। यहाँ पे कुछ होल्स भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, इस यहाँ पे कुछ होल भी प्रेजेंट होते हैं। इन होल का नाम आपको नहीं आएगा, आपकी बुक में नहीं दिया हुआ है, फिर भी अगर आपको जानना है तो जान लो। इन होल्स को हम लोग कहते हैं इनगुइनल कैनाल, लेकिन आपको कोई याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपके बुक में नहीं दिया, आपके सिलेबस में नहीं है सारी चीजें। तो देयर आर सम होल्स जिसे हम लोग इनगुइनल कैनाल कहते हैं। इतनी बातें क्लियर है। और इसी स्क्रोटम के अंदर रखा हुआ है अ पेयर ऑफ टेस्टिस, ठीक है, a single pair of testis. कभी कभी ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि कितने टेस्टिस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, तो सिंगल पेयर और डबल पेयर, तो बच्चे लोग दो पेयर लिख के आ जाते हैं। दो पेयर मतलब क्या हो जाएंगे, चार, और सिंगल पेयर मतलब क्या होते हैं, दो। तो a single pair of testis present, ठीक है, single pair of pair of testis present in the scrotum, so it is the testis. इतनी बातें क्लियर है। ये क्या है हमारा टेस्टिस। अब इस टेस्टिस के अंदर, ठीक है, इस टेस्टिस के अंदर छोटे छोटे कंपार्टमेंट होते हैं। इस टेस्टिस के अंदर क्या होते हैं, छोटे छोटे कंपार्टमेंट होते हैं। दिख रहा है यहाँ पे, ऐसे छोटे छोटे कंपार्टमेंट प्रेजेंट होते हैं और इन कंपार्टमेंट के अंदर स्पर्म का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। इन कंपार्टमेंट को हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं ट्यूबुलर रेक्टाई, ठीक है। अब वो अगेन ये भी आपकी बुक में नहीं दिया हुआ है तो आपको जानने की जरूरत नहीं है, सिंपली इसको मिटा ही देता हूं, कोई जानने की जरूरत नहीं आप लोग को। ये आपको सिर्फ इतना ही जानना है कि इसके अंदर कुछ कंपार्टमेंट होते हैं। अब इस कंपार्टमेंट से, ठीक है, इस देखो इतनी चीजें होती है और इस कंपार्टमेंट के अंदर यहाँ पे इसके अंदर स्पर्म का प्रोडक्शन होता है। एक सेकेंड, इस कंपार्टमेंट के अंदर आगे चले क्या होने वाला है, स्पर्म का प्रोडक्शन होने वाला है। यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, इसके अंदर क्या होगा, स्पर्म का प्रोडक्शन होगा। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। ये नॉर्मल सी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब अब देखो ये हो गया हमारा प्राइमरी सेक्स ऑर्गन जिसके अंदर क्या प्रोड्यूस होने वाला है, हमारा स्पर्म प्रोड्यूस होने वाला है। अब ये स्पर्म बाहर भी तो जाएगा, ठीक है, अब ये स्पर्म क्या होगा, बाहर जाएगा। तो इसको बाहर जाने के लिए यहां से एक ट्यूब निकली होती है, ठीक है, इसको बाहर जाने के निकालने के लिए यहां से एक पतली पतली ट्यूब निकली होती है यहां से, और ये सारी ट्यूब ना एक से एक में आगे मिल जाती है। जितने भी कंपार्टमेंट है ना उस सबकी ट्यूब क्या होती है, एक कंपार्टमेंट में आके मिल जाती है। दिख रहा है यहाँ पे एक बड़ी सी ट्यूब फॉर्म हो गई। ये सारी ट्यूब्स आई और क्या हो गई, एक बड़ी सी ट्यूब फॉर्म हो गई। इस ट्यूब को, इस ट्यूब को क्या कहते हैं वो आपको याद रखना है क्योंकि आपके बुक में दिया हुआ है भाई। तो इसको हम लोग कहते हैं rete testis, what we call, इसको हम लोग क्या कहते हैं, रेटे टेस्टिस। इतनी बातें समझ में आ रही है। So these are the compartment, compartment present in testis, ठीक है। टेस्टिस के अंदर ये कंपार्टमेंट प्रेजेंट होता है। इन कंपार्टमेंट से क्या निकल रही है, छोटी छोटी ट्यूब्स निकल रही है। इस ट्यूब्स को मैंने क्या कहा, रेटे टेस्टिस। ये ट्यूब्स क्या कर रही हैं, आपका जो स्पर्म प्रोड्यूस हुआ है ना उसको लेके चल रही है, ठीक है, वो एक रास्ता है। फिर आगे चल के ये रेटे टेस्टिस क्या करेंगी, ये ऐसे कुछ बड़ी सी हो जाएंगी और यहां से इसको बाहर निकल, ये टेस्टिस के बाहर चली जाएंगी, ठीक है। यहां से बहुत सारे मल्टीपल छोटे छोटे ट्यूब्स बन जाएंगे और ये ट्यूब्स क्या करेंगे, इस जो आपका ये बना है स्पर्म बना है उसको क्या करेंगे, टेस्टिस के बाहर लेके चले जाएंगे। सो बाहर लेके जा रहे हैं, ठीक है, बाहर लेके जा रहे हैं, तो इससे आपको याद रखना है इफ्रंट, ठीक है, बाहर यानी इफ्रंट, बाहर लेके गए, एग्जिट लेके गए, एग्जिट हो गया ना, तो इसका आपको नाम याद रखना है वास एफरेंस।
वास एफरेंस, ठीक है, एग्जिट हो गया, एग्जिट एफरेंस, ऐसे करके याद कर लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो अभी तक हम लोग ने दो ट्यूब पढ़ी, ठीक है, ये दो ट्यूब पढ़ी, कौन कौन सी ट्यूब है, देखो ये डक्ट है, ये सारे क्या है, डक्ट है, रास्ते हैं जाने के, ठीक है, टेस्टिस के, सॉरी स्पर्म के जाने के रास्ते हैं। तो स्पर्म सबसे पहले किसमें गया, रेटे टेस्टिस में गया, फिर रेटे टेस्टिस से किससे किसमें गया, वो वास डेफरेंस में गया। वास डेफरेंस में जाने के बाद यहां से एक दूसरी बहुत ही बड़ी सी, ठीक है, एक बहुत ही बड़ी सी यहाँ पे एक और ट्यूब फॉर्म होती है, समझ में आ रही बात, यहां से बहुत ही बड़ी सी एक और ट्यूब फॉर्म होती है, इस ट्यूब को हम लोग कहते हैं एपिडिडाइमस। एपिडिडाइमस, एक सेकेंड, ठीक है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, एपिडिडाइमस। अब एपिडिडाइमस सबसे बड़ी ट्यूब है, ठीक है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में अगर टेस्टिस की बात करूं तो सबसे बड़ी जो ट्यूब है वो क्या है, एपिडिडाइमस। इसी ट्यूब के अंदर जो स्पर्म है ना वो मैच्योर होता है। देखो स्पर्म बन तो जाता है इन छोटे छोटे कंपार्टमेंट में, लेकिन वो मैच्योर नहीं होता। तो वो मैच्योर कहां पे होता है, एपिडिडाइमस में आके। साथ ही साथ अगर फॉर्म स्पर्म्स का डीजनरेशन होता है, मतलब अगर स्पर्म इजैकुलेट ही नहीं हो रहे, बाहर ही नहीं निकल रहे, तो अंदर क्या होगा, स्पर्म का प्रोडक्शन तो यहाँ तो कंटिन्यू हो रहा है, मतलब यहाँ प्रोडक्शन बनते जा रहा है। तो ये लोग क्या करेंगे, इसी स्पर्म को, ठीक है, ये एपिडिडाइमस क्या करेगा, इस स्पर्म को यहाँ पे डीजनरेट कर देगा, स्पर्म को क्या कर देगा, डीजनरेट कर देगा, और ये जो एनर्जी है ना डीजनरेशन से, वो वापस एब्जॉर्ब हो जाएगी आपके बॉडी के अंदर ही। इतनी बातें क्लियर है। ये हो गया आपका एपिडिडाइमस का पोर्शन। अभी इस एपिडिडाइमस से, ठीक है, इस एपिडिडाइमस कलर चेंज कर देते हैं, कोई ये ले लेते हैं, ठीक है। तो यहां से एक दूसरी ट्यूब निकलती है जो इस इनगुइनल कैनाल के थ्रू, तो मैंने आपको बताया था ना इसका नाम इनगुइनल कैनाल है, तो एक पतली सी ट्यूब निकली जो इसको इनगुइनल कैनाल के थ्रू इस स्क्रोटम से ही बाहर लेके चली जाती है, ठीक है। ये पतली सी जो ट्यूब है ये क्या कर रही है, इसको इसके थ्रू यहां से ही स्क्रोटम से इसको बाहर लेकर चली जा रही है। इतनी बातें क्लियर है। इस ट्यूब का क्या नाम है, इसको हम लोग कहते हैं वासा डिफरेंशिया। इसको हम लोग क्या कहते हैं, वासा डिफरेंशिया। इतनी बातें क्लियर है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, वासा डिफरेंशिया। और it is the last tube, ये हमारी लास्ट ट्यूब है, ठीक है, एक्सेसरी डक्ट की हमारी लास्ट ट्यूब है। तो कितनी डक्ट, कितनी ट्यूब्स पढ़ी हम लोग ने, यहां पे आ जाओ वापस, कितने एक्सेसरी डक्ट्स पढ़े। सबसे पहला क्या था हमारा, डक्ट्स की बात करो, सबसे पहला क्या था हमारा, रेटे टेस्टिस, ठीक है, सबसे पहला हमारा क्या था, रेटे टेस्टिस। फिर रेटे टेस्टिस से किसमें गया वो, जल्दी बताओ जल्दी बताओ, रेटे टेस्टिस से किसमें गया वो आगे चल के बताओ, वास एफरेंस। अपने मन में बोला करो, ठीक है, अपने दिमाग में बोला करो कि सबसे पहले रेटे टेस्टिस, फिर किसके अंदर गया, वास एफरेंस, फिर उसके बाद किसमें गया, एपी, गलत हो गई स्पेलिंग।
एपिडिडाइमस, ठीक है, किसमें गया, एपिडिडाइमस में गया। फिर एपिडिडाइमस के बाद किसमें गया वो, ठीक है, एपिडिडाइमस के बाद किसमें गया वो, वासा डिफरेंशिया, सही है। तो ये तीन टोटल कितनी, ये टोटल तीन डक्ट, सॉरी टोटल चार डक्ट हम लोग ने पढ़ी। कौन कौन सी, देखो यहाँ पे वापस पीछे कर दिया मैंने, यहाँ पे देखो वापस, ये है रेटेड टेस्टिस, रेटेड टेस्टिस से क्या था, वासा एफरेंशिया, वासा एफरेंशिया से ये एपिडिडाइमस, और एपिडिडाइमस से ये वास डिफरेंस, वासा डिफरेंशिया। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। अब इसके आगे क्या होगा, मैं ये वाला पोर्शन मिटा देता हूँ, वासा डिफरेंशिया। आई होप आप लोग ने ये नोट डाउन कर लिया होगा, क्योंकि मुझे यहाँ पे कुछ और चीजें बनानी है, तो मैं ये वाला पोर्शन मिटा देता हूँ। चलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं, चलेगा। अब एक चीज और देख लो, थोड़ा सा नीचे ले लेता हूँ, ठीक है, अब सही है। अब देखो हमारा जो मेल, अगर मैं मेल की बात करूं तो मेल के अंदर जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, ठीक है, मेल के अंदर जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, साथ ही साथ जो उसका यूरिनरी सिस्टम है, ठीक है, वो सेम होता है। यूरिनरी सिस्टम और reproductive system is same in males, ठीक है। फीमेल्स के अंदर ऐसा नहीं होता, फीमेल्स के अंदर उनका रिप्रोडक्टिव ट्रैक अलग होता है और यूरिनरी ट्रैक अलग होता है, लेकिन मेल्स के अंदर ऐसा नहीं होता। तो अगर मुझे मेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका यूरिनरी सिस्टम भी बनाना पड़ेगा। तो फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पे किडनीज है, ठीक है, किडनी से दो यूरेथ्रा आ रही है, ठीक है, यूरेट यूरेटर आ रही है, और यहाँ पे क्या प्रेजेंट है हमारा यूरिनरी ब्लैडर, यहाँ पे क्या प्रेजेंट है हमारा यूरिनरी ब्लैडर। इतनी बातें क्लियर है, यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, यूरिनरी ब्लैडर। अब ये जो वास डिफरेंस है, ठीक है, वासा डिफरेंशिया है, वो क्या करेगी, इसके पीछे से जाएगी, ठीक है, इसके पीछे से जाएगी और यहां से ऐसे आके लटक जाएगी। समझ में आ रही बात? मतलब जैसे ये वाला हमारे मेरा ये यूरिनरी ये है, यूरेट्रा है, तो यहां से पीछे से आएगी, ठीक है, और इस पीछे से आके आगे यहाँ पे आगे लटक जाएगी। सेम ऐसा ही इसके साथ भी होता है। अच्छा, मैंने यहाँ पे बनाई है सारी चीजें, तो ऐसा नहीं है कि इस टेस्टिस में नहीं हो रहा है, इस टेस्टिस में भी सेम टू सेम चीजें हो रही है, ठीक है, इस टेस्टिस में भी सेम टू सेम चीजें हो रही हैं। तो बस मैंने एक ही जगह पे बनाया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, समझ में आ जाएगा ना, ठीक है। अब देखो ये जैसे ही यहाँ पे आता है, ठीक है, ये जैसे ही यहाँ पे आता है, यहाँ पे एक ग्लैंड प्रेजेंट होता है, ठीक है, यहाँ पे एक ग्लैंड प्रेजेंट होता है, क्या नाम है, ध्यान से सुनो, यहाँ पे एक ग्लैंड प्रेजेंट है, किस शेप का है वो, एक लीफ की शेप का है, ठीक है, किस शेप का है वो, एक लीफ की शेप का है, ठीक है। ये ग्लैंड किससे कनेक्टेड है, इस वाली वास डिफरेंस से कनेक्टेड है। इस ग्लैंड का नाम क्या है, याद रखना है आप लोग को, इस ग्लैंड को हम लोग कहते हैं सेमिनल वेसिकल, सेमिनल वेसिकल। इतनी बात क्लियर है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, सेमिनल वेसिकल। अब सेमिनल वेसिकल से, अब देखो ये जो सेमिनल वेसिकल है इसका सिक्रीशन इसमें मिल गया, ठीक है, सेमिनल वेसिकल का सिक्रीशन इसमें मिल गया। अब साथ ही साथ यहां से भी फॉर एन एग्जांपल यहां से भी एक ट्यूब आ गई होगी, यहां से भी एक ट्यूब आ गई है। अब देखो यहां पे एक ऐसा बड़ा सा ग्लैंड प्रेजेंट होता है, देखो यहां से ये यूरेट्रा आता है अंदर ऊपर से नीचे, ठीक है, ये पाइप आती है हमारी यूरिन वाली, और इसके राउंड राउंड पे यहाँ पे एक ऐसा ऑर्गन प्रेजेंट होता है जिसके, जिसमें जाके ये कनेक्ट हो जाता है। ये वाला जो वास डिफरेंस है ना, ये जाके कनेक्ट हो जाता है, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको जनरली इसका, इसके पीछे ये जो है ना, इसको हम लोग कहते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड। हम लोग क्या कहते हैं इसको, प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट ग्लैंड नाम ये आपको याद रखना है इसको। व्हाट वी कॉल इसको हम लोग कहते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड। इतनी बातें क्लियर है, इतनी बातें क्लियर है, प्रोस्टेट ग्लैंड समझ में आ गया, ठीक है। अब जैसे ही ये प्रोस्टेट ग्लैंड कनेक्ट हो जाता है, प्रोस्टेट ग्लैंड अपना सिक्रीशन डाल देता है, वैसे ही ये जो अपना ये था कनेक्टर था, ठीक है, ये वाला जो यूट्रस था नीचे से आ रहा था, वो कनेक्ट हो जाता है हमारे यूट्रस के अंदर। इसका मतलब यहां से एक कॉमन सी पाइप नीचे आती है। इतनी बातें क्लियर है। अब इसी पाइप के यहाँ पे दो बल्ब जैसे ऑर्गन लगे हुए हैं, यहाँ पे दो बल्ब वाले ऑर्गन, यहाँ पे दो बल्ब जैसे ऑर्गन। इतनी बातें क्लियर है। यहाँ पे एक बल्ब जैसा ऑर्गन, यहाँ पे एक बल्ब जैसा ऑर्गन, तो इसका ये बल्ब जैसा दिखता है, इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं बल्बो यूरेथ्री, ठीक है, सॉरी बल्बो यूरेथ्रल, इसको हम लोग क्या कहते हैं, बल्बो यूरेथ्रल। और इसी ग्लैंड को हम लोग काउपर्स ग्लैंड भी कहते हैं। तो आपके बुक में आई थिंक सिर्फ सिर्फ काउपर्स ग्लैंड लिखा हुआ है, तो हम लोग काउपर ग्लैंड भी लिखेंगे, साथ ही साथ इसको बल्बो यूरेथ्रल भी लिखेंगे, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है। कभी कभी एग्जाम में पूछ लेते हैं, बल्बो यूरेथ्रल लिख के पूछ, पूछ दिया जाता है, तो आपको दोनों पता होना चाहिए। सबसे पहला क्या दिया है, काउपर्स ग्लैंड, और इसी को ही, ठीक है, इसी को ही हम लोग क्या कहते हैं, बल्बो, स्पेलिंग गलत, स्पेलिंग गलत हो जाती है, ओके, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, ठीक है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। जैसे ही ये सारी चीजें मिल जाती हैं, ठीक है, जैसे ही ये सारी चीजें मिल जाती हैं, ये जो सब्सटेंस है ये यहां से क्या हो जाता है, बाहर निकल जाता है। ये एपिडिडाइमिस मिटा दूं मैं, ये वाला पोर्शन मिटा देता हूं, यहाँ पे मुझे एक स्ट्रक्चर बनाना है, ठीक है, तो ये वाला पोर्शन मैंने मिटा दिया है, ये यहां से बाहर आ जाता है, यहां से, ठीक है। तो यहाँ पे एक आउटर सरफेस प्रेजेंट है, ठीक है, एक आउटर ऑर्गन प्रेजेंट है। इस ऑर्गन को हम लोग कहते हैं, देखो कुछ ऐसा सा ऑर्गन है, थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं इसको, ठीक है, कुछ ऐसी सी इसकी हेड होती है, ठीक है, कुछ ऐसा सा ऑर्गन होता है। इस ऑर्गन को हम लोग कहते हैं penis. What we call this organ, we call as a penis. और इसी के अंदर से क्या होता है, इजैकुलेशन होता है। इसी के अंदर से क्या होता है, इजैकुलेशन होता है। जो फ्लूइड यहां से इजैकुलेट हो रहा है, ठीक है, जो फ्लूइड यहां से इजैकुलेट हो रहा है, उस फ्लूइड को हम लोग कहते हैं सीमन, ठीक है, उस फ्लूइड को हम लोग क्या कहते हैं, सीमन। कोई भी बच्चा ये इजैकुलेटरी फ्लूइड को स्पर्म लिख के नहीं आएगा बच्चों, स्पर्म जो है ना वो सीमन के अंदर प्रेजेंट है और सिर्फ टेन ही परसेंट ही प्रेजेंट है, ठीक है। हाँ, स्पर्म गैमेट होता है, ठीक है, sperm is a male gamete, लेकिन वो मेल गैमेट किसके अंदर प्रेजेंट है, सीमन के अंदर प्रेजेंट है। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतना समझ में आया आपको। तो इट इज अ जनरल सा इंट्रोडक्शन, जनरल आपके बुक में जो दिया हुआ है ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ठीक है। अगर आपको इसको थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ना है, देखो आपके सिलेबस के हिसाब से आपको इतना ही पढ़ना है, ठीक है, ये आपको इतना ही पढ़ना है, लेकिन अगर आपको शायद और जानना होगा अगर आपको और भी जानना होगा तो मेरी ट्वेल्थ वाली वीडियो भी पड़ी हुई है, ठीक है, आप जाके मेरे प्लेलिस्ट में ट्वेल्थ वाले सेक्शन में भी आप देख सकते हो। ऑल्दो आप ट्वेल्थ के बच्चे नहीं हो, फिर भी अगर आपको इंटरेस्ट है सारी चीजों में जानने के लिए, आपको और एक्स्ट्रा नॉलेज चाहिए तो आप कर सकते हो, वैसे कोई जरूरत नहीं है। इतनी ही चीजें अगर आपको पता होंगी ना तो आप अपने बोर्ड में ये सारा डायग्राम बना सकते हो। और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि एग्जाम में, बोर्ड के एग्जाम में या तो मेल या तो फीमेल ये आता ही आता है, दोनों में से एक दो बहुत ही ज्यादा फेवरेट क्वेश्चन है एग्जामिनर का, ठीक है, एग्जामिनर का बहुत ही ज्यादा फेवरेट क्वेश्चन है। इतनी बातें समझ में आई। तो यहां से जो इजैकुलेशन हुआ, ठीक है, यहां से जो इजैकुलेशन होगा यहां से वो उसे हम लोग क्या कहेंगे, सीमन। तो सीमन के अंदर कौन कौन सी चीजें प्रेजेंट होती है ये भी हम लोग को पता होना चाहिए। तो सीमन के अंदर सिर्फ और सिर्फ कितना, टेन परसेंट, ठीक है, सीमन के सिर्फ अंदर कितना प्रेजेंट होता है, टेन परसेंट स्पर्म प्रेजेंट होता है। टेन परसेंट क्या प्रेजेंट होता है, स्पर्म। बाकी हम लोग बात करें तो जो ग्लैंड्स की सिक्रीशन है, ग्लैंड्स की जो सिक्रीशन है वो कितनी परसेंट होती है, नाइंटी परसेंट। कितनी परसेंट होती है, नाइंटी परसेंट। अगर मैं इसके अंदर भी आपको ये बताऊं कौन कौन कितना प्रेजेंट होता है, तो तीन टाइप के ग्लैंड देखे अभी हम लोग ने। एक था सेमिनल वेसिकल, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं सेमिनल वेसिकल। एक था मेरा प्रोस्टेट ग्लैंड, ठीक है, पीजी यानी प्रोस्टेट ग्लैंड, और लास्ट जो था वो काउपर्स ग्लैंड, ठीक है। तो जो सेमिनल वेसिकल है वो खुद ही सिर्फ और सिर्फ सीमन का सिक्सटी परसेंट लेके बैठा है, ठीक है, सीमन का सिक्सटी परसेंट कौन लेके बैठा है, सिर्फ और सिर्फ सेमिनल वेसिकल लेके बैठा। तो देखो सिक्सटी परसेंट ये, टेन परसेंट ये, बचा कितना, थर्टी परसेंट। तो ये दोनों डिवाइड हो जाते हैं थर्टी थर्टी परसेंट में, ठीक है। अब इनका कितना कितना डिवीजन है वो आपके बुक में नहीं दिया हुआ है, ऑल्दो मैंने बहुत बुक पढ़ी उसके अंदर भी नहीं दिया हुआ था ये सारी चीजें। तो जितना मेरे पास इंफॉर्मेशन है मैंने आपको उतनी सारी दे दी, आपको समझ में आया। तो सीमन का समझ में आया, ठीक है, स्पर्म कैसे फॉर्म होता है, कहां पे फॉर्म होता है समझ में आया। तो आई होप आपको ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम समझ में आ गया होगा। तो जो ह्यूमन नेक्स्ट जो टॉपिक है यानी ह्यूमन फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, वो हम किसी नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। यहां तक आ गए हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, ओके, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना अगर आपने नहीं किया है तो। इसके पिछले वाले वीडियोस नहीं देखी है तो वो भी जाके देख लेना, और जो बेल आइकन है उसको भी ऑल पे सेट कर देना ताकि अगले लेक्चर जो अपलोड हो वो आपको मिल जाए आपके फोन पे। इतनी बातें क्लियर है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।